नमस्कार दोस्तों, मैं kalpna आपका स्वागत करती हूँ अपने यूट्यूब चैनल में। दोस्तों, आज की वीडियो दांतों के लिए है क्योंकि स्माइल करते हुए या बोलते हुए सामने वाले की नज़र सबसे पहले आपके दांतों पर पड़ती है। अगर आपके दांत वाइट हैं, साफ है, तो ये आपकी खूबसूरती में चार चांद लगा देते हैं। लेकिन अगर आपके दांत पीले पड़े हुए हैं, सड़े हुए हैं, उनमें कीड़ा लगा हुआ है, तो ये आपकी खूबसूरती को बिगाड़ भी देते हैं। दांतों के पीलेपन के कई कारण हो सकते हैं, जैसे स्मोकिंग करना या आपकी डाइट या फिर कुछ जेनेटिक कारण भी हो सकते हैं। कारण जो भी हो, लेकिन आपको इस पीलेपन से शर्मिंदा न होना पड़े, इसलिए आपके लिए कुछ ऐसे तरीके लेके आई हूँ जिन्हें फॉलो करके आप आसानी से पीले पड़े दांतों से छुटकारा पा सकते हैं। आइए जानते हैं। हफ्ते में एक बार ब्रश कर, ब्रश पर आप कोलगेट, कोलगेट पर आप baking soda लगा लें और चुट, चुटकी भर या आधा चम्मच baking soda और कोलगेट को आप मिला लें और फिर उससे ब्रश करें हफ्ते में दो बार, तो इससे भी आपके पीले पड़े दांतों से आप छुटकारा पा सकते हैं और ये बहुत ही कारगर होता है। दूसरा है एप्पल साइडर विनेगर में भी आपको आपके दांतों को पीलेपन को हटाने के गुण होते हैं। विनेगर और पानी को समान मात्रा में मिला लें और फिर इससे कुल्ला करें, इससे भी आपके दांतों का पीलापन बहुत ही जल्द चला जाएगा। या फिर आप हफ्ते में दो बार नमक और तेल से दांत साफ करें। आधा चम्मच नमक लें, दो तीन बूंद सरसों के तेल की मिलाकर आप दांतों की उंगली से मालिश करें। धीरे धीरे उंगली से मालिश करें और इससे आपके दांतों का पीलापन चला जाएगा। या फिर आप दांतों का पीलापन हटाने के लिए नीम की दातून भी कर सकते हैं, इससे आपके दांतों में कीड़ा भी नहीं लगेगा, आपके दांत खराब भी नहीं होंगे और ये बहुत ही प्राकृतिक तरीका है, इसे भी आप यूज कर सकते हैं। और अमरूद की पत्तियों में भी दांतों का पीलापन दूर करने के गुण होते हैं। इसकी पत्तियों को पीसकर एक पेस्ट बना लें। इस पेस्ट को अपने दांतों पर हल्के हल्के रगड़ें, फिर दो मिनट के लिए छोड़ दें। इसके बाद कुल्ला कर लें। इसके बाद आप रोजाना की तरह जिस भी टूथपेस्ट से ब्रश करते हैं वो करें। इस पेस्ट को आपको बनाकर रख लेना है और कुछ दिनों तक रोजाना करना है। ये दांतों के पीलेपन को हटाता है और साथ ही साथ आपके मसूड़ों में जो सूजन आ जाती है उसको भी दूर करता है। तो दोस्तों, ये थे टॉप फाइव तरीके दांतों के पीलेपन को दूर करने के। वीडियो आपके लिए हेल्पफुल रही है तो लाइक करिए वीडियो के लिए, चैनल को सब्सक्राइब करिए और वीडियोस पाने के लिए। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।